हलो अब्रीवन विल्कम बैक टू माई चानल आज के वीडियो में बात करेंगे कि आप अपने स्टडी को बेटर कैसे कर सकते हो तो उसके लिए आपको करना क्या चाहिए पॉइंट नमबर वन आपका माइड जो है वो कंसंट्रेटेड होना चाहिए जब आप स्टडी करते हो आपका माइड जो है वो कंसंट्रेटेड होना चाहिए आपका माइड पोजेटिव होना चाहिए आपकी बॉड़ी हिल्दी होनी चाहिए आपका माइड हिल्दी होना चाह अगर यह सब कुछ रहता है तो आप अपने study को proper तरीके से अच्छे तरीके से कर पाऊगे उसके लिए आपको करना क्या है तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा जब आप रात में सोते हो तो सोने से पहले आपको क्या करना है next day की planning कर लेनी है और सूने से पहले आपको क्या करना है जो भी फाल्तू बाते हैं उनके बारे में नहीं सोचना है जो भी आपके साथ अच्छा हुआ है जो भी अच्छी बाते हैं उसके बारे में आपको सोचना है जो भी पोजेटिव बाते हैं उनके बारे में आप सोचो अपने mind को एक happy mind के साथ ही आप सो जिससे क्या होगा कि आपका next day है वो अच्छा रहेगा जिसे आप हर काम को कर पाओके तो जब आप सोते हो तो यह most important point है कि आपका mind जो है वो सोता है तो वो positive thinking के साथ सोता है तो आपका next day वैसे ही better रहता है तो आप यही try करो कि जब आप सोते हो तो आप एक positive thinking के साथ सो आप अपने goal को सोचते हुए सो आप एक अच्छी सोच के साथ ही सो next point मैं यही बोलूगी कि आप exercise करो अपने body को healthy बनाने के लिए आप exercise करो healthy food लो आप junk food कम खाऊ and meditation करो exercise करो and अपने mind को concentrate करने के लिए अपने mind को concentrate रखने के लिए meditatettесь जरूर करो आपको क्या करना है जो भी कुछ करना है उसे आप note करकी ही plan करो कि आपको करना क्या है आप iसका अप जब आप अपर study करते हो इसके लिए आप time table set करके ही study करो table chair पर ही study करो जब आप पढ़ाई करते हो तो सिर्फ और सिर्फ आप अपने पढ़ाई पे फोकस करो कंसंट्रेट होके पढ़ाई करो डिस्ट्रैक्शन वाली चीज को साइट करो इस तरीके से आप करते हो तो आपका पूरा दिन अच्छा जाता है और आप जो करना चाहते हो वो कर पाते हो तो वीडियो को लाइक चुरूर करना और चानल पर न्यूँ है तो चानल को सब्सक्राइब पर के बिल आइकन को क्लिक कर लेना थैंक्स पो वाचिंग